नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले एक एथिकल इशू से स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश में पटवारी की रिक्रूटमेंट का रिजल्ट सामने आया और रिजल्ट से ये पता लगा कि बहुत सारे टॉपर्स ऐसे हैं जो ग्वालियर के एक ही सेंटर से हैं। मतलब उन्होंने ग्वालियर के एक सेंटर में एग्जाम दिया था जिसका नाम है एनआरआई, और इन्होंने ना साइन कर रखे हैं सिंपल हिंदी में। जैसे पूजा नाम की लड़की है, उसने अपना नाम ऐसे लिख रखा है सिंपल हिंदी पूजा। मतलब साफ है, ऐसे साक्ष्य सामने आए कि रिक्रूटमेंट में धांधलेबाजी हुई है और उसके बाद मध्य प्रदेश की सरकार ने ना रिजल्ट पर रोक लगा दी। देखो, हमारे देश में रिजल्ट में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की रिक्रूटमेंट में धांधलेबाजी का ये कोई पहला केस नहीं है। राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, अलग-अलग राज्यों में इस प्रकार के केसेस सामने आते रहते हैं। क्या एथिकल इश्यूज इन्वॉल्व हैं? देखो, सबसे पहला एथिकल इशू तो ये है नेग्लिजेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। सरकार की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है फेयर एंड ट्रांसपेरेंट मैनर में एग्जाम्स कंडक्ट करवाना, लेकिन सरकार नहीं करवा पाती। एक तरफ हम डेवलप्ड कंट्री बनना चाहते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, विश्वगुरु बनना चाहते हैं, लेकिन सिंपल एग्जाम्स सरकार नहीं कंडक्ट करवा पाती फेयर एंड ट्रांसपेरेंट मैनर में। दूसरा, जनता का पब्लिक सिस्टम में विश्वास उठ जाना। जब देखो बार-बार इस प्रकार से रिक्रूटमेंट में धांधलेबाजी होती है, इरेगुलरिटीज होती हैं, तो जनता को लगता है यार कोई फायदा नहीं है इन एग्जाम्स को देने में, वैसे भी रिश्वत चलती है, पैसा चलता है, मेरिट को सरकार तवज्जो नहीं देती। तो नुकसान किसको होगा? सरकार को ही होगा। जो अच्छे कैंडिडेट्स हैं वो कभी इन एग्जाम्स को देंगे ही नहीं, क्योंकि उनको लगेगा कि मेहनत की कोई कदर नहीं है, यहां पे सिर्फ रिश्वत चलती है। नेक्स्ट एथिकल इशू है मेरिट का डीवैल्यूएशन, जो अभी हमने डिस्कस किया। अब देखो, पैसा देके जो लोग चुने जाएंगे, अब वो सिस्टम में जाके अच्छा तो काम करेंगे नहीं। सबसे पहले तो जो उन्होंने रिश्वत दी है सिलेक्ट होने के लिए, वो उस पैसे को निकालने की कोशिश करेंगे। मतलब रिश्वत ले लेके जो पैसा उन्होंने दिया था सिलेक्ट होने के लिए, उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो कैसा सिस्टम बनेगा आप अंदाजा लगा सकते हो। और मेरिट का डीवैल्यूएशन, यानी जिन्होंने मेहनत की, जो बेचारे ईमानदार थे, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, वो और एग्जाम्स की तैयारी करेंगे, पता नहीं नहीं करेंगे, क्या करेंगे। और सबसे लास्ट में इंपॉर्टेंट इश्यू है बेचारे ऑनेस्ट कैंडिडेट्स। जब देखो इस प्रकार से रिक्रूटमेंट में कमियां सामने आती हैं, सरकार तो रोक लगा देती है, बट बहुत सारे लोग तो ऐसे भी होंगे ना जिन्होंने मेहनत करके सिलेक्शन हासिल किया, उनका क्या होगा? उनका भविष्य भी तो अधर में लटक गया ना, उनकी तो कोई गलती नहीं थी।
लेकिन रिजल्ट पर रोक लग गई, उनकी ज्वाइनिंग लेट हो गई। कई बार तो ऐसा भी होता है कि पूरी प्रोसेस ही फिर से स्टार्ट होती है, लेकिन जो ऑनेस्ट कैंडिडेट्स थे जिनका सिलेक्शन हुआ उनकी क्या गलती। तो ये सारे एथिकल एंड मोरल इश्यूज निकल के आते हैं जब रिक्रूटमेंट पर रोक लग जाती है धांधलेबाजी के कारण। अब हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। 19 जुलाई है आज, काफ़ी सारे इश्यूज डिस्कस करेंगे। जीएम मस्टर्ड का आर्टिकल है, उसके बाद ED से संबंधित आर्टिकल है, Commonwealth Games से संबंधित आर्टिकल है, एक आर्टिकल यूएई और इंडिया के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है उससे संबंधित है। काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन होगी। देखो, एक दो जो आपके डाउट है ना वो मैं एड्रेस कर देता हूं। कुछ लोगों ने बोला कि डिस्कशन लंबी हो रही है 40 मिनट की। देखो, डिस्कशन तो लंबी हुई है, लेकिन हमने बहुत सारे एलिमेंट्स डिस्कशन में ऐड किए हैं, पहले नहीं होते थे। पहले जब हमारी डिस्कशन 25 से 30 मिनट की होती थी तो तब हम रिवीजन नहीं करते थे, तब हम टेक्स्ट कंटेक्स्ट के आर्टिकल नहीं डिस्कस करते थे, एथिक्स की डेफिनेशन नहीं डिस्कस करते थे। तो आप चिंता मत कीजिए, बैलेंस इस्टेब्लिश मैं कर देता हूँ, ज़्यादा लेंथ भी नहीं इंक्रीज होने देता और ज़्यादा से ज़्यादा आपको नॉलेज मिल जाए, आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन मजबूत हो, ये इंश्योर करता हूँ मैं। दूसरी चीज़, कुछ लोगों ने बोला कि जल्दी डिस्कशन डाल दी जाए। देखो, मैं पूरी कोशिश करता हूँ जल्दी डिस्कशन डालने की, लेकिन देखो क्वालिटी के साथ हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। डेली नए करंट अफेयर के आर्टिकल आते हैं, रिसर्च भी करनी पड़ती है, बैठ के एग्जाम्पल्स भी सोचने पड़ते हैं। आपको पता है हम कितने सारे एग्जाम्पल्स लेते हैं, आज भी आप डिस्कशन में देखोगे बहुत सारे एग्जाम्पल्स। तो कई बार ना एग्जाम्पल्स सोचने पड़ते हैं, क्या एग्जाम्पल दो कि बच्चों को आसानी से समझ में आ जाए, तो टाइम लग जाता है। जल्दबाजी में कोई चीज़ डिस्कस करेंगे फिर फॉर्मेलिटी करने वाली बात हो जाती है। और मेरा तो देखो पैशन है पढ़ाना, आपके साथ डिस्कस करना। ठीक है, सुबह जल्दी डिस्कस करोगे, मुझे भी पता है व्यूज़ ज़्यादा आएंगे, लेकिन देखो जब आप सेटिस्फाई नहीं होते फिर मज़ा नहीं आता काम करने का, इसलिए थोड़ा बहुत लेट हो जाता है। मैं जल्दी करूंगा और भी ज़्यादा, लेकिन क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन का first important article GM crops यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स से संबंधित है, और आप GS Paper 3 में साइंस एंड टेक के इस आर्टिकल से, इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, बेसिक्स की बात हम पहले करते हैं। GM Crops होती क्या है, आप एक एग्जांपल देखिए, डेफिनेशन उसके बाद देखेंगे। एक बार कंसेप्ट समझ में आ जाए तो डेफिनेशन लिखना आसान है। ये कौन सा प्लांट है? ये है कॉर्न प्लांट, कॉर्न प्लांट। अब देखो, ये जो स्पेसिफिक प्लांट है ना, इसको ना इंसेक्ट्स बहुत तंग करते हैं। जो कीट पतंगे होते हैं ना, वो नुकसान पहुंचाते हैं इस कॉर्न के पौधे को, जिसकी वजह से पैदावार बहुत कम हो जाती है कॉर्न्स की। तो साइंटिस्ट ने ना इसका एक तरीका खोजा। एक बैक्टीरिया है, ये साइड में आप जो तस्वीर देख रहे हो ये एक बैक्टीरिया है, ये इंसेक्ट रेसिस्टेंट है।
मतलब इस बैक्टीरिया के जीन्स ऐसे हैं कि जो कीड़े मकोड़े हैं, इंसेक्ट्स हैं, कीट पतंगे हैं, वो इस बैक्टीरिया के नजदीक नहीं आते। इंसेक्ट्स को रेसिस्ट करता है ये बैक्टीरिया, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर ऐसे जीन्स हैं। तो साइंटिस्ट ने सोचा क्यों ना इस बैक्टीरिया से कुछ जीन्स उठाए जाएं और इस कॉर्न प्लांट के डीएनए में डाल दिया जाए, ताकि ये जो बैक्टीरिया है ये इंसेक्ट्स को रेसिस्ट करता है। अब जीन आ गए, वही जीन डाल दिए गए, इंसर्ट कर दिए गए इस कॉर्न प्लांट के डीएनए में, तो ये कॉर्न प्लांट है ये भी इंसेक्ट्स को रेसिस्ट करेगा। कीट पतंगे, इंसेक्ट्स इस कॉर्न प्लांट के भी नजदीक नहीं आएंगे। फायदा ये होगा, पहले जो ये इंसेक्ट्स नुकसान पहुंचाते थे कॉर्न प्लांट को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और पैदावार ज्यादा हो जाएगी कॉर्न प्लांट की। समझ गए मतलब? कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया। अब आप नीचे की ये लाइंस पढ़िए। GM Crops वो प्लांट्स हैं जिनको चेंज किया गया है स्पेशल वे में, ताकि उनको बेहतर बनाया जा सके कुछ स्पेसिफिक वेज में। जैसे देखो कॉर्न प्लांट था, इनको स्पेशल वे में चेंज किया गया। कैसे? बैक्टीरिया से जीन्स लिए और डाले गए इस कॉर्न प्लांट में। किस लिए डाले गए थे? ये इंश्योर करने के लिए कि ये कॉर्न प्लांट्स बेहतर परफॉर्म करें, ये इंसेक्ट्स को रिसिस्ट करें, रिपेल करें, ताकि पैदावार ज्यादा हो। कंसेप्ट आपको समझ में आ गया ना? आसानी से डेफिनेशन आप लिख सकते हो। अब देखो एक चीज यहां पे ध्यान रखिएगा, बैक्टीरिया से जीन्स हमने उठाए इस एग्जाम्पल में, लेकिन ये जो जीन्स है ना किसी दूसरे प्लांट से भी उठाए जा सकते हैं या फिर किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से भी उठाए जा सकते हैं, दोनों से उठाए जा सकते हैं डालने के लिए जिस प्लांट में आपको वो जीन्स डालने हैं। अब देखो एक चीज, क्या GM Crops हमारे देश में अलाउड है? देखो सिर्फ एक जीएम क्रॉप को अप्रूवल मिला है जिसका नाम है बीटी कॉटन। अभी और क्रॉप्स के लिए अप्रूवल मांगा जा रहा है, उसी को लेके यह आर्टिकल पब्लिश हुआ है। क्या दूसरी क्रॉप्स के लिए, खास करके ये जो आर्टिकल फोकस करता है ना, मस्टर्ड पे फोकस करता है, मस्टर्ड यानी सरसों। इशू देखो ये है, जहां एक तरफ सरकार genetically modified herbicide tolerant mustard को अप्रूवल देना चाहती है, दूसरी तरफ कुछ इन्वायरमेंटलिस्ट ऐसे हैं जो कहते हैं कि भैया रुक जाओ, पहले जांच लो, पहले देख लो रिस्क कितना है, बाद में आप अप्रूवल देना। तो दोनों के बीच में जो लड़ाई है ना, एक तरफ सरकार, दूसरी तरफ कुछ इन्वायरमेंटलिस्ट, दोनों के बीच में लड़ाई अभी सुप्रीम कोर्ट में है। अब देखो थोड़े बेसिक्स और मैं आपके क्लियर करता हूं। ये genetically modified herbicide tolerant mustard क्या है, मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं।
आप ये देखिए, ये कौन सा खेत है? ये मस्टर्ड का खेत है, यानी सरसों का खेत है। लेकिन ये जो पौधा है ये तो सरसों नहीं है, ये क्या है? ये अनवांटेड प्लांट है। जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं ना क्रॉप्स के आसपास, उनको वीड्स बोलते हैं। अब ये जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं क्रॉप्स के नजदीक, ये क्रॉप्स के लिए जो रिसोर्स एलोकेट किए गए हैं ना, फॉर एग्जांपल पानी वगैरह, वो चूस लेते हैं, जिससे क्रॉप्स को, क्रॉप्स के जो पौधे हैं ना उनको रिसोर्स नहीं मिल पाते, तो उनकी जो ग्रोथ है वो प्रभावित होती है, पैदावार कम होती है। एक काम ये हो सकता है, किसान स्प्रे कर दें हर्ब्स को मारने के लिए, जो अनवांटेड प्लांट्स है ना उनको मारने के लिए किसान स्प्रे कर दें, हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर दें, केमिकल्स का यूज कर लें। अब देखो दिक्कत ये है, कई बार ना किसान जब हर्बिसाइड्स यानी केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं ना, तो मस्टर्ड के पौधे को भी नुकसान पहुंच जाता है। तो पता लगा लेने के देने पड़ गए, मारने तो हर्ब्स थे लेकिन मस्टर्ड की फसल को भी नुकसान हो गया स्प्रे से। लेकिन देखो ये जो नई वैरायटी है ना, जीएम हर्बिसाइड टॉलरेंट मस्टर्ड, इसमें ना एक क्वालिटी है। क्वालिटी ये है कि जब हर्बिसाइड्स का इस्तेमाल किसान करेंगे ना, तो इससे सिर्फ जो हर्ब्स हैं ना, जो अनवांटेड प्लांट्स हैं, वही मरेंगे, लेकिन मस्टर्ड की फसल को नुकसान नहीं पहुंचेगा, क्योंकि ये जेनेटिकली मॉडिफाइड जो मस्टर्ड है ना, हर्बिसाइड टॉलरेंट, ये हर्बिसाइड को टॉलरेट कर सकता है, यानी केमिकल्स को टॉलरेट कर सकता है। इस जीएम मस्टर्ड में ना ये स्पेशल क्वालिटी है। आप हर्बिसाइड का इस्तेमाल करोगे, सिर्फ अनवांटेड प्लांट्स मरेंगे, बाकी बचेगा जबरदस्त मस्टर्ड का खेत, जिसमें आप गाना भी गा सकते हो राज और सिमरन की तरह। एक लाइन मैं बोलता हूं, आप कंप्लीट कीजिएगा। यूपीएससी की तैयारी करके जाना सनम, आगे आप कंप्लीट करिएगा। देखो पिछले दो दशकों में ना हमारे देश में ना एक डिबेट चल रही है, अलग-अलग scientist, politicians, farmers, consumers, even judiciary, सब मिलके ना इन क्वेश्चंस के आंसर्स की तलाश कर रहे हैं। GM Crops यूज करना क्या सेफ है? ऐसा तो नहीं कि GM Crops को कंज्यूम करने से ह्यूमन हेल्थ पर असर पड़ेगा। देखो बीटी कॉटन की अलग बात थी, कॉटन को हम कंज्यूम नहीं करते, बट मस्टर्ड का तेल हम इस्तेमाल करते हैं, ये ह्यूमन कंजम्पशन में इस्तेमाल होता है। तो क्या ह्यूमन की सेहत पे असर पड़ेगा इस जीएम मस्टर्ड से?
एफिकेसी पर भी डिबेट हो रही है, कितने एफिशिएंट हैं ये, मतलब जो डिजायर्ड आउटकम की बात की जा रही है कि हाँ इससे पैदावार बढ़ेगी, क्या वास्तव में उतनी पैदावार बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। सबसे लास्ट में नेसेसिटी ऑफ जीएम फूड, मतलब क्या कोई और सॉल्यूशन नहीं है, क्या इसे यूज करना अब एक बहुत ज्यादा जरूरी हो गया है कि हाँ GM Crops आपको यूज करना ही है, इसके अलावा अब और कोई अल्टरनेटिव सॉल्यूशन नहीं है। तो इन इश्यूज पे ना पिछले दो दशकों से डिबेट चल रही है। बीटी कॉटन के बारे में मैंने आपको बताया, first and only GM crop है हमारे देश में जिसे अप्रूवल मिला है। अब देखो इसके रिजल्ट क्या रहे। बीटी कॉटन का इस्तेमाल होने लगा हमारे देश में 2002 के बाद से। कुछ लोग बोलते हैं कि इससे कॉटन की पैदावार हमारे देश में बहुत ज़्यादा बढ़ गई, लेकिन आज के जो ये राइटर है ना, इनका पक्ष तो GM Crops के अगेंस्ट है, तो जाहिर तौर पे ये GM क्रॉप के अगेंस्ट ही बोलेंगे, ये बीटी कोट ये बोलेंगे बीटी कॉटन से कुछ खास फायदा नहीं हुआ। ये कहते हैं कि बीटी कॉटन का इस्तेमाल करने की वजह से ना किसानों को उतना फायदा नहीं हुआ, बीटी कॉटन को कल्टीवेट करने की जो कॉस्ट है ना ज़्यादा है, तो किसानों को फसल उगाने में, बीटी कॉटन उगाने में ज़्यादा पैसे लगते हैं और रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व है। असल में बीटी कॉटन के इस्तेमाल से फायदा हुआ तो कुछ सीड कंपनीज को जो महंगा सीड्स बेचती हैं बीटी कॉटन के नाम पे। पहले कॉटन का सीड इतना महंगा नहीं आता था, लेकिन अब बीटी कॉटन जो कि GM क्रॉप है इसका सीड काफी महंगा बिकता है, तो प्रॉफिट जाता है सीधा सीधा सीड कंपनीज की जेब में। चूंकि देखो इशू 20 साल पुराना है और काफी सेंसिटिव मामला है, तो पार्लियामेंट ने ना दो स्टैंडिंग कमेटीज गठित की थी जिनको काम दिया गया था कि आप इंडिपेंडेंटली काम कीजिए और पता लगाइए कितनी सेफ है GM Crops का इस्तेमाल। इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया था पता लगाने के लिए कि GM क्रॉप को यूज करना कितना सेफ है। पार्लियामेंट की पहली स्टैंडिंग कमेटी गठित की गई थी इस इशू पर 2012 में, स्टैंडिंग कमेटी ऑन एग्रीकल्चर। उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे। और दूसरी स्टैंडिंग कमेटी गठित की गई standing committee on science and technology, environment and forest, ये 2017 में गठित की गई थी जब प्रधानमंत्री मोदी थे। अब दोनों स्टैंडिंग कमेटीज में ना ऐसा नहीं कि सिर्फ रूलिंग पार्टी के मेंबर थे, यानी सिर्फ बीजेपी के, नहीं, अपोजिशन के भी एमपीज थे। ये दो जो पार्लियामेंट कमेटीज थी पांच साल के अंतराल में गठित की गई थी, एक 2012 में, एक 2017 में। देखो दोनों कमेटीज ने ना सर्वसहमति से एक चीज हाईलाइट की, GM Crops को रेगुलेट करने के लिए ना हमारे देश में अभी सिस्टम बहुत ज्यादा कमजोर है। दोनों कमेटीज ने इस बात को बोला कि भैया जीएम फूड को रिलीज करने से पहले ना आप थोड़ा ध्यान दो, क्योंकि बहुत सीरियस इशू है ये। दोनों कमेटीज ने इस बात को बोला कि ना GM Crops जिसको अप्रूवल देना है उसकी देखो इंडिपेंडेंट और ट्रांसपेरेंट असेसमेंट होनी चाहिए। इंडिपेंडेंट मतलब बायस्ड लोगों के द्वारा नहीं होनी चाहिए। जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जिन्होंने ऑलरेडी पब्लिक में अपना व्यू बता रखा है कि मैं GM Crops के पक्ष में हूं या फिर GM Crops के खिलाफ में हूं, ऐसे लोगों से जांच नहीं होनी चाहिए। इंडिपेंडेंट लोगों से ट्रांसपेरेंट असेसमेंट होनी चाहिए कि GM Crops को यूज करना कितना सेफ है। ऐसा तो नहीं कि ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचेगा या फिर इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचेगा GM Crops के इस्तेमाल की वजह से। ऐसा तो नहीं कि इसके इस्तेमाल की वजह से किसान और ज़्यादा गरीब हो जाएंगे क्योंकि कल्टीवेशन पे कॉस्ट ज़्यादा आती है। हर प्रकार से आप असेसमेंट कीजिए, उसके बाद ही आप GM Crops को अप्रूवल दीजिए, उससे पहले नहीं। इवन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी गठित की गई थी ना, इस कमेटी में भी टोटल छह मेंबर थे और पांच ने यह बोला अभी ना हमारे देश में GM Crops की सेफ्टी को असेस करने के लिए जो मैकेनिज्म है ना बहुत कमजोर है, ठीक ढंग से हम GM Crops की सेफ्टी असेसमेंट नहीं कर रहे हैं, ऐसा बोला टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी के पांच मेंबर्स ने। इवन देखो टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी ने 2012 में अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि जो ये एचटी क्रॉप्स की हम बात कर रहे हैं ना, यानी हर्बिसाइड टॉलरेंट मस्टर्ड की हम बात कर रहे हैं, ये इंडिया के कंसेप्ट में, इंडिया के कंटेक्स्ट में सूटेबल नहीं है। इनको यूज करने की वजह से ना इंडिया में इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंच सकता है, मतलब किसान बहुत ज़्यादा हर्बिसाइड्स का इस्तेमाल करने लगेंगे, केमिकल्स का इस्तेमाल करने लगेंगे, जिससे सॉइल डिग्रेडेशन होगा, इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचेगा, रूरल लाइवलीहुड को नुकसान पहुंचेगा। कैसे? देखो किसान जो है ना इन फसलों के लिए बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएंगे एग्रोकेमिकल कंपनीज के ऊपर, उनकी निर्भरता बढ़ेगी और ये हर्बिसाइड्स जो हैं, केमिकल्स जो हैं वो महंगे हो जाएंगे, लेकिन किसान डिपेंडेंट हो जाएंगे, उनको परचेज करने ही पड़ेंगे। नेक्स्ट, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। देखो अगर ऑर्गेनिक फार्मिंग वगैरह हो तो ज़्यादा सही है। ये जो चीज़ है ना हर्बिसाइड्स का इस्तेमाल करो और पैदावार इंक्रीज करो, ये चीज़ ना सस्टेनेबल नहीं है, कुछ दिनों तक तो रहेगा, फिर ऐसे इंसेक्ट्स आ जाएंगे जो इनको भी रेसिस्ट करने लगेंगे, क्योंकि देखो जो इंसेक्ट्स वगैरह हैं वो भी अपने जीन्स को मॉड्यूलेट करेंगे ना, जैसे वायरस और बैक्टीरिया करते हैं, तो कल को और इंसेक्ट्स आ जाएंगे, फिर वो नुकसान पहुंचाएंगे और हर्बिसाइड्स का उन इंसेक्ट्स पे फर्क पड़ना बंद हो जाएगा। तो ये चीज सस्टेनेबल नहीं है। लास्ट में राइटर ये बोलते हैं देखो हम GM Crops के अगेंस्ट नहीं है, हम बस इतना चाहते हैं कि जो एचटी क्रॉप है ना, हर्बिसाइड टॉलरेंट क्रॉप है, इनको ना इन्वायरमेंट में रिलीज करने से पहले भैया आप ना GM Crops के लिए रेगुलेटरी सिस्टम मजबूत कर लो।
आप ढंग से बायोसेफ्टी की जांच कर लो, ट्रांसपेरेंसी के साथ ये पता लगा लो कि सेफ है कि नहीं है इनको यूज करना। अगर आपकी इंडिपेंडेंट जांच में ये पता लगता है कि हाँ ये सेफ है इन्हें इस्तेमाल करना, इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचेगा, किसानों को नुकसान नहीं पहुंचेगा, तो करो ना, फिर फिर हमने मना नहीं किया। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया GM Crops से संबंधित। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ED यानी Enforcement Directorate से संबंधित है। देखो ये आर्टिकल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। लैंग्वेज आर्टिकल की बहुत ज्यादा टफ है, लेकिन आसान तरीके से एग्जाम्पल्स के साथ हम इस आर्टिकल को समझते हैं। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। सबसे पहले मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या है? देखो मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब ना, अभी तक आप ये पढ़ते आए हो कि ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करना ये मनी लॉन्ड्रिंग है, लेकिन इसको बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में आपको बताऊं ना, अगर किसी ने गलत तरीके से यानी कानून के खिलाफ जाके पैसा कमाया है, बट वो कुछ ऐसे एक्शन लेता है जैसे अलग अलग अकाउंट से ट्रांजैक्शंस करवाना, ताकि वो पैसा जो कानून के खिलाफ जाके कमाया है ऐसा लगे कि वो पैसा जो है वो लेजिटिमेट तरीके से कमाया गया है, लीगल तरीके से कमाया गया है। पैसा कमाया इलीगल तरीके से, लेकिन कुछ ऐसी एक्टिविटीज की ताकि सरकार को यह लगे कि पैसा कानून के खिलाफ जाके नहीं बल्कि कानून के हिसाब से कमाया है, लीगल तरीके से कमाया है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कोई ब्यूरोक्रेट है, ब्यूरोक्रेट वैसे पढ़ा नहीं सकते नौकरी के साथ, लेकिन समझने के लिए समझ लीजिए, कोई ब्यूरोक्रेट है, उसने देखो रिश्वत ली 50 लाख रुपए की। अब वो अकाउंट में तो पैसे डलवा नहीं सकता रिश्वत के, तो उसने अपने किसी जानकार के अकाउंट में पैसे डलवा लिए, नॉन पर्सन के, जिसका नाम है ए। ए के अकाउंट में पैसे आ गए 50 लाख रिश्वत के। फिर ए को बोला कि आप बी के अकाउंट में डाल दो, बी को बोला अब आप सी के अकाउंट में डाल दो, सी के सी को बोला आप डी के अकाउंट में डाल दो, डी को बोला ई के अकाउंट में डाल दो। और ई एक कोचिंग संस्थान का मालिक है जो दोस्त है ब्यूरोक्रेट का, और बाद में फाइनली ई को ब्यूरोक्रेट ने बोला कि आप मेरे अकाउंट में 50 लाख रुपए डाल दो और आप अपने अकाउंट्स में दिखा दो कि मैंने आपके यहां पे लेक्चर लिए हैं। तो ये क्या हुआ? मनी लॉन्ड्रिंग हुआ। पैसा रिश्वत का था लेकिन उसको बार बार अलग अलग अकाउंट्स में घुमाया गया, फाइनली पहुंच गया ब्यूरोक्रेट के अकाउंट में, ताकि सरकार को लगे कि ये रिश्वत का पैसा नहीं है, मेहनत का पैसा है। जबकि ब्यूरोक्रेट ने कोई लेक्चर नहीं लिया, कोई स्पीकिंग का काम नहीं किया, मतलब कोई गेस्ट लेक्चर नहीं लिया, सीधा बस अलग अलग अकाउंट्स में पैसा राउट किया। तो ये मनी लॉन्ड्रिंग है, समझ गए। अब मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए एक संस्थान है ED यानी Enforcement Directorate.
मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए ना 2002 में एक एक्ट आया था। एक्ट का नाम है prevention of money laundering act, यानी पीएमएलए, 2002 में आया था। इस एक्ट के तहत ना Enforcement Directorate को काम दिया गया कि आप मनी लॉन्ड्रिंग को रोकिए, और बहुत सारी पावर्स भी दी गई, जैसे क्राइम की जो प्रोसीड्स हैं उनको अटैच किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल ब्यूरोक्रेट का एग्जांपल था ना, अब जैसे ही ED को मान लीजिए शक हो गया उस ब्यूरोक्रेट पे कि वो 50 लाख रुपए थे वो रिश्वत के हैं, तो ED जांच करते करते ना सस्पेक्ट के जो अकाउंट है ना वो फ्रीज कर सकती है, यानी रोक सकती है कि ब्यूरोक्रेट को कि अभी आप 50 लाख रुपए ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, रुक जाइए, आपका अकाउंट हमने फ्रीज कर दिया है। इवन ED जो है वो एसेट को कॉन्फिस्केट भी कर सकती है। जब आरोप साबित हो गया ना ब्यूरोक्रेट पे, तो वो 50 लाख रुपए या फिर और भी रिश्वत की है, प्रॉपर्टी जमा की है, तो सब जब्त भी किया जा सकता है ED के द्वारा, ताकि या तो अगर क्राइम में कोई विक्टिम्स है जिनको चूना लगाया गया है उनको कंपनसेट किया जा सके, या फिर सरकार के फंड में जाएगा वो पैसा जिसे ED के द्वारा कॉन्फिस्केट यानी जब्त किया गया है। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आएंगे, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। राइटर का यह कहना है अगर किसी को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए चार्ज करना है ना, मतलब कि अगर जैसे ब्यूरोक्रेट का ही एग्जांपल लीजिए, अगर उस पे मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप साबित करना है ना ब्यूरोक्रेट पे, या फिर किसी दूसरे पर्सन को चार्ज करना है कि इसने मनी लॉन्ड्रिंग की है, उसके लिए ना एक प्रीडिकेट ऑफेंस का होना जरूरी है। प्रीडिकेट ऑफेंस मतलब मैंने शुरुआत में क्या बोला था आपको, ऐसा पैसा जिसे कानून के विरुद्ध जाके कमाया गया है लेकिन दिखाया ऐसे जा रहा है कि नहीं इसे हमने सही तरीके से कमाया है, तो वो मनी लॉन्ड्रिंग है। तो पहले तो आप यह साबित करोगे ना कि कैसे पैसे को कानून के विरुद्ध जाके कमाया गया है। पहले तो आप वो ऑफेंस साबित करोगे कि कानून के विरुद्ध जाके पैसा कमाया गया है। जब यह साबित होगा कि कानून के विरुद्ध जाके पैसा कमाया है, जैसे ब्यूरोक्रेट के केस में पहले यह साबित होगा कि करप्शन किया है, रिश्वत ली है, तभी तो उसके बाद यह साबित होगा ना कि मनी लॉन्ड्रिंग की है। पहली चीज क्या सामने आएगी कि कानून के विरुद्ध जाके पैसा कमाया है, फिर उसके बाद यह साबित होगा कि मनी लॉन्ड्रिंग की गई है, कि जो पैसा कानून के विरुद्ध जाके कमाया है उसको दिखाने की कोशिश की गई है कि यह व्हाइट मनी है, इसको लीगल तरीके से कमाया गया है। पॉइंट समझ गए? मुझे पता है अभी आप नहीं समझे, मैं एक बार फिर से बोलता हूं। देखो, मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप साबित करना एक सेकंड स्टेप होता है। जैसे ब्यूरोक्रेट के केस में पहले आप यह साबित करोगे ना कि उसने रिश्वत ली है, उसके बाद यह साबित करोगे कि रिश्वत का जो पैसा है उसने दिखाने की कोशिश की कि मैंने कानूनी तरीके से कमाया है अलग अलग अकाउंट्स में राउट करके। लेकिन जब तक आप यही साबित नहीं करोगे कि ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत ली है, कैसे आप यह साबित करोगे कि रिश्वत का जो पैसा है उसे व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की गई है?
तो पॉइंट ये है कि मनी लॉन्ड्रिंग का जो आरोप है ना किसी के ऊपर आप तभी साबित कर सकते हो जब ऑलरेडी कोई प्रेडिकेट ऑफेंस है, यानी पहले कोई ऑफेंस हुआ, अपराध हुआ जिससे आरोपी ने पैसा कमाया और बाद में उस पैसे को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की, वो मनी लॉन्ड्रिंग है। लेकिन देखो राइटर के अनुसार जो प्रेडिकेट ऑफेंस होता है ना, जैसे ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत ली, वो प्रेडिकेट ऑफेंस है, उसकी जांच ना आमतौर पे किसके द्वारा की जाती है? पुलिस के द्वारा की जाती है या फिर सीबीआई के द्वारा की जाती है, क्योंकि वो मनी लॉन्ड्रिंग वाली बात नहीं है। ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत ली तो इसमें तो कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं है, तो रिश्वत लेने की जांच कौन करेगा? या तो पुलिस करेगी या सीबीआई करेगी। लेकिन हो यह रहा है ED ना पहले वाले ऑफेंस की ही जांच करने लगी है आजकल, यानी ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत से कमाए पैसे को व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया, वो तो ब्लैक, वो मनी लॉन्ड्रिंग है, ये जांच करेगी ED. लेकिन ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत ली या नहीं ली, ये जांच करना ED का काम नहीं है। बट ED ना आजकल इस मामलों में भी जांच करने लगी है कि ब्यूरोक्रेट ने रिश्वत ली या नहीं ली, जो कि सीबीआई या फिर पुलिस का काम है। इसके बाद एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट। देखो पीएमएलए जो एक्ट है ना, prevention of money laundering act 2002, इसका सेक्शन 50 पावर देता है ED को सिविल कोर्ट की। मतलब ED जो है किसी भी आरोपी को समन दे सकती है कि आप हमारे यहां पर आइए और अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए। देखो ये जो पावर दी गई है ना, किस लिए दी गई है? इसलिए दी गई है ताकि ED को लगता है किसी आरोपी ने ना गलत तरीके से एसेट कमाया है तो उसके ना सोर्स की जांच की जा सके, पूछा जा सके। फॉर एग्जांपल पता लगा है ED को कि ब्यूरोक्रेट ने ना 50 लाख रुपए ब्लैक से व्हाइट में कन्वर्ट किए, तो ED को यह पावर दी गई है सेक्शन 50 के अंतर्गत। ED क्या कर सकती है? बुला सकती है ब्यूरोक्रेट को, जो हमने एग्जांपल लिया, और पूछ सकती है कि बताइए आप 50 लाख रुपए आपको कहां से मिले। तो जो भी स्टेटमेंट दिया जाएगा ब्यूरोक्रेट के द्वारा उसे रिकॉर्ड किया जाएगा ED के द्वारा। सिंपल सी चीज है, पूछा जाता है ED के द्वारा कि आपने ये पैसा जो कमाया इसका सोर्स क्या है, इसके लिए है ये सेक्शन 50। लेकिन राइटर कहते हैं ED ना इस सेक्शन का गलत इस्तेमाल कर रही है। ED ना इस सेक्शन के तहत बुलाती है सस्पेक्ट्स को और कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश करती है। देर सवेर बिठाए रखना उनको, मतलब बहुत ज्यादा डिटेल में जाके ऐसे क्वेश्चंस पूछना जिनका क्राइम से पैसा कमाया उसको लेके कोई लेना देना नहीं है। मतलब ये सेक्शन सिर्फ इतना क्वेश्चन पूछने के लिए था कि आपने जो पैसा कमाया है ये इसका सोर्स क्या है। बट इस सेक्शन का मिसयूज ED के द्वारा किया जाता है कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन करने के लिए।
और ये चीज देखो सुप्रीम कोर्ट ने भी बोली 2022 में Vijay Madanlal Chaudhary versus Union of India case में। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि पीएमएलए का सेक्शन 50 जो है वो सिर्फ क्राइम से जो पैसा कमाया हुआ है ना उसकी इंक्वायरी करने के लिए है, ना कि कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। इसके बाद राइटर कुछ और डिफरेंस बताते हैं ED और पुलिस के बीच में। देखो पुलिस के साथ कैसा होता है, कोई भी कोग्निजेबल ऑफेंस हुआ है ना, कोग्निजेबल ऑफेंस मतलब ऐसा ऑफेंस जिसमें गिरफ्तार करने के लिए पुलिस को वारंट लेने की आवश्यकता नहीं है मजिस्ट्रेट से। तो कोई भी कोग्निजेबल ऑफेंस होता है, पुलिस पहले एफआईआर दर्ज करती है, फिर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है। लेकिन ED अथॉरिटीज कैसे जांच स्टार्ट करती हैं, वो ना मटेरियल इकट्ठा करना स्टार्ट करती हैं कि क्राइम का जो पैसा है वो कहां से कहां होकर गुजरा है, सोर्स क्या है, सारा मटेरियल ED अथॉरिटीज इकट्ठा करने की कोशिश करती हैं। समन किया जाता है आरोपी को कि वो आएं और बताएं कि जो क्राइम की प्रोसीड्स हैं, मतलब क्राइम से जो पैसा कमाया गया है कहां से आपको मिला, कहां पे आपको आपने भेजा, जो भी इंफॉर्मेशन जुटास के ED अथॉरिटीज क्राइम के पैसे की जांच करने के लिए वो सब ED शुरुआत में करती है, जबकि पुलिस शुरुआत में एफआईआर दर्ज करती है, फिर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है। और देखो किसी आरोपी के द्वारा ना पुलिस के सामने अगर कोई स्टेटमेंट दी जाती है ना तो वो कोर्ट में एडमिसिबल नहीं होती, कोर्ट उन स्टेटमेंट्स को नहीं मानता। बट देखो ED अथॉरिटीज के सामने जो स्टेटमेंट आरोपी के द्वारा दी जाती है ना वो कोर्ट में एडमिसिबल एडमिसिबल है, उसे कोर्ट में माना जाता है। और पुलिस जैसे ही जांच करती है ना, आरोपी मांगता है कि आप एफआईआर की कॉपी दीजिए, तो पुलिस को एफआईआर की कॉपी देनी पड़ती है। लेकिन ED अगर किसी मामले की जांच कर रही है तो एक रिपोर्ट होती है, enforcement case information report, ECIR। जैसे एफआईआर होती है ना वैसे ही ECIR होती है, लेकिन यह रिपोर्ट ED सामान्यतः आरोपियों के साथ नहीं शेयर करती है। तो ये डिफरेंस है पुलिस और ED के बीच में। राइटर कहते हैं 2002 में जब ये बिल आया था ना, prevention of money laundering bill, तो उस समय यूनियन मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस थे जसवंत सिंह। उन्होंने बोला था कि हम ED को ऐसी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दे रहे हैं कि वो पुलिसमैन की तरह एक्ट करें, इसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। इंटेंशन कुछ भी ऐसी नहीं है कि जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं उनको डराने धमकाने के लिए इस एक्ट का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन देखो ये आयरनी है, हमारे देश का दुर्भाग्य है कि आज के समय में ना ED इस एजेंसी का काफी दुरुपयोग होता है। जितने पॉलिटिशियंस के ऊपर केस चल रहा है ना इसमें मनी लॉन्ड्रिंग में, वो ज़्यादातर देखो अपोजिशन के हैं। ये सारे देखो आप, सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, शिवसेना के नवाब मलिक, ज़्यादातर अपोजिशन के ही हैं। पहले देखो सीबीआई पे आरोप लगता था, सीबीआई पिंजरे में बंद तोता है, सिर्फ अपने मास्टर की बात बोलता है। बट अब ED भी वैसा ही बिहेव कर रहा है सीबीआई की तरह।
कितने केस दर्ज किए गए हैं अभी तक 2005 से लेकर अभी तक? 2005 से लेकर अभी तक 5906 केस ED के द्वारा दर्ज किए गए हैं और चार्जशीट फाइल हुई है सिर्फ 1142 केसेस में, सिर्फ इतने केसेस में। बाकी केसेस में तो अब तक चार्जशीट भी फाइल नहीं हुई है। होता क्या है, ED का ना फोकस प्री ट्रायल अरेस्ट पे ज्यादा होता है कि ट्रायल चलने से पहले एक बार अरेस्ट कर लो, बाद में एक बार केस चलने लगता है तो ED ज्यादा ध्यान नहीं देती, जो आरोपी है वो छूट जाते हैं। तो मतलब इस एजेंसी का दुरुपयोग हो रहा है, ऐसा राइटर का आरोप है। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Common Wealth Games के ऑर्गेनाइज होने से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, Common Wealth Games 1930 के बाद से ही लगातार होते आए हैं, हर चार साल बाद। सेकेंड वर्ल्ड वार में दो बार नहीं हुए थे वार के कारण, अदरवाइज तो हर चार साल में एक बार होते हैं Common Wealth Games. और आमतौर पे Common Wealth Games में उन देशों के द्वारा पार्टिसिपेट किया जाता है जो कभी ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट हुआ करते थे। बहत्तर नेशंस और टेरिटरी से छियालीस सौ स्पोर्ट्स पर्सन्स पार्टिसिपेट करते हैं Common Wealth Games में। अभी न्यूज़ ये है 2026 में ना ऑस्ट्रेलिया में एक स्टेट है विक्टोरिया, जैसे हमारे देश में अलग अलग राज्य हैं ना, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, तो ऑस्ट्रेलिया में एक स्टेट है विक्टोरिया, इनको ऑर्गेनाइज करना था Common Wealth Games 2026 में। इन्होंने हाथ खड़े कर दिए, इन्होंने बोला पाजी हमारे बस की बात नहीं है गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाना, बहुत खर्चा आ रहा है। शुरुआत में हमने सोचा था दो बिलियन ऑस्ट्रेलियन डॉलर खर्चा आएगा, लेकिन अब एस्टिमेट जब हमने लगाया तो सात बिलियन ऑस्ट्रेलियन डॉलर खर्चा आएगा Common Wealth Games को 2026 में विक्टोरिया में ऑर्गेनाइज करने में। हम ये एक्स्ट्रा पाँच बिलियन डॉलर की जो कॉस्ट है वो नहीं दे सकते, फिर हॉस्पिटल के लिए पैसा कम बचेगा, एजुकेशन के लिए पैसा कम बचेगा, तो इससे अच्छा तो है हमने हाथ खड़े कर दिए हैं, आप कहीं और ऑर्गेनाइज करवा लीजिए, हमारे यहाँ पे नहीं हो सकते Common Wealth Games 2026 में। देखो ये बात तो सच है, इस प्रकार के बड़े-बड़े जो इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं ना गेम्स के, उसमें ना बहुत पैसा खर्च होता है। तभी तो आमतौर पे सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज ही ये इवेंट्स ऑर्गेनाइज करवाती हैं। Olympic games, FIFA football world cup Qatar में हुआ था हाल ही में फुटबॉल वर्ल्ड कप, और बहुत पैसा खर्च किया कतर ने। बहुत सारे क्वेश्चंस उस समय भी उठे थे कि कतर जैसे देश को इतना सारा पैसा क्या खर्च करना चाहिए किसी स्पोर्ट्स इवेंट को ऑर्गेनाइज करवाने में, जहां पे गरीबी है, मतलब उतनी भी गरीबी नहीं है लेकिन काफ़ी स्कोप है वहां पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव करने का।
तो बात वही है, इंडिया ने जब 2010 में ऑर्गेनाइज किए थे तब भी ये क्वेश्चन उठे थे। इंडिया 2010 में ना Common Wealth Games इंडिया में हुए थे, तब भी कुछ एक्सपर्ट्स ने बोला था कि क्या फ़ायदा इन गेम्स को इंडिया में ऑर्गेनाइज करवाने का, इतना खर्चा हो गया, इंडिया में इतनी सारी गरीबी है, उन गरीबों को पैसा देते, गरीबी रेखा से ऊपर लाने के लिए कुछ स्कीम्स चलाते। मैं आपको ना थोड़े फायदे नुकसान बताता हूं। गेम्स जब किसी देश में ऑर्गेनाइज होते हैं ना, तो वहां पे टूरिस्ट आते हैं, Economy को फायदा होता है, इसी बहाने इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा से डेवलप हो जाता है गेम्स के बहाने, सॉफ्ट पावर को दिखाने का मौका मिलता है। और जब गेम्स किसी देश में ऑर्गेनाइज होते हैं तो स्पोर्ट्स भी प्रमोट होता है उस देश में। नुकसान क्या होता है? जाहिर तौर पे सबसे पहला नुकसान बहुत सारा खर्चा हो जाता है, कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा आती है इस प्रकार के गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाने में, इन्वायरमेंटल कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा आती है, दुनिया भर से टूरिस्ट और स्पोर्ट्स पर्सन्स यहाँ पे आते हैं। अब पैदल तो आएंगे नहीं, फ्लाइट्स पे आएंगे, फ्लाइट्स चलती हैं बहुत ज़्यादा तो कार्बन का एमिशन होता है। नेक्स्ट नुकसान लोकल लोगों को होता है। लोकल लोगों को बड़े बड़े इवेंट्स के ऑर्गेनाइज होने की वजह से काफ़ी नुकसान होता है। हालांकि इसका अलग एस्पेक्ट भी है, उनको प्राउड भी महसूस होता है कि हमारे देश में, हमारे शहर में गेम्स ऑर्गेनाइज हो रही हैं। तो इस प्रकार से कुछ प्रोज एंड कॉन्स हमने समझे। अब फिर से आर्टिकल पे आते हैं। आर्टिकल में देखो ये कहा जाता है कि ऐसा पहली बार तो नहीं है कि किसी ने ऐन मौके पर हाथ खड़े कर दिए हों कि हमारे बस की बात नहीं है गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाना। इवन 2022 से पहले 2017 तक ना साउथ अफ्रीका के शहर डरबन को ये गेम्स ऑर्गेनाइज करवाने थे, लेकिन 2017 में उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। तो ऐन मौके पर इंग्लैंड ने हाँ की, चलो कोई नहीं करवा रहा तो हम करवा लेते हैं। तो बर्मिंघम में 2022 के ये जो गेम्स हैं ऑर्गेनाइज किए गए, यानी डरबन ने भी ऐन मौके पे हाथ खड़े कर दिए थे। अब ठीक वैसा ही किया है विक्टोरिया ने, ऑस्ट्रेलिया के स्टेट ने। अब देखो राइटर ये बोलते हैं, इतने कम समय में किसी अल्टरनेटिव को ढूंढना कॉमनवेल्थ स्पोर्ट्स फेडरेशन के लिए आसान नहीं होगा। वो अथॉरिटी जो इन गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाती है, मतलब कंट्रोल करती है, रेगुलेट करती है, तो उस फेडरेशन के लिए इतना जल्दी कोई अल्टरनेटिव ढूंढना आसान काम नहीं होगा। ये देखो वास्तव में एक लग्जरी है इस प्रकार के गेम्स को ऑर्गेनाइज करवाना। 22 एडिशन हुए हैं Common Wealth Games के, 22 में से 18 तो सिर्फ 5 देशों के द्वारा ही होल्ड होस्ट किए गए हैं। यानी कुछ ही देश जो हैं वो इन गेम्स को होस्ट कर पाते हैं क्योंकि खर्चा ज़्यादा आता है। अभी तो देखो खबर ये भी आ रही है कि अहमदाबाद सिटी जो है वो बिड कर सकती है कि हम इन 2026 के एडिशन को होस्ट करना चाहते हैं। गुजरात सरकार के सोर्सेज ने कहा है 2030 की तो हम वैसे भी तैयारी कर रहे थे कि 2030 के लिए हम बिड करेंगे, 2030 के Common Wealth Games और 2036 के ओलंपिक गेम्स, इनके लिए हम बिड करेंगे, हमारी पहले से तैयारी है। लेकिन अब एकदम से विक्टोरिया ने हाथ खींच लिए हैं तो हमारे पास मौका है, हम बिड कर सकते हैं। बट दिक्कत है इंफ्रास्ट्रक्चर की। हमारी प्लानिंग के हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश में तैयार हो जाना था अहमदाबाद में 2028 तक, लेकिन इतना जल्दी क्या इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो पाएगा ये देखने वाली बात होगी। और देखने वाली बात यह भी होगी गुजरात सरकार के प्लान को सेंट्रल गवर्नमेंट हाँ भरती है या नहीं भरती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। बाकी तो देखो पॉलिटिक्स के बारे में भी लिखा गया है कि ऑस्ट्रेलिया में विक्टोरिया ने हाथ पीछे खींचे तो वहां पे पॉलिटिक्स हो रही है। अपोजिशन वाले कह रहे हैं कि ह्यूमिलिएशन हो गया है हमारा, बहुत ज़्यादा आपने हाथ खड़े कर दिए कोस्ट के कारण। तो ऑस्ट्रेलिया में वहां के प्रधानमंत्री ने भी बोला कि ये तो हैरानी वाली बात है, नाम खराब हो गया मतलब ऑस्ट्रेलिया का। तो ये सारे पॉइंट्स हैं। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि किसी भी देश के द्वारा ये बड़े बड़े गेम्स ऑर्गेनाइज किए जाने चाहिए, नहीं किए जाने चाहिए। आपके हिसाब से इतना पैसा खर्च करना इन इवेंट्स पे सही है या गलत है? चलते हैं आगे। इसके बाद देखो टेक्स्ट कंटेक्स्ट का एक आर्टिकल है। प्रधानमंत्री मोदी यूएई की यात्रा पर गए थे और काफ़ी सारे एग्रीमेंट साइन हुए, जिसमें से एक पर हमने कल काफ़ी फोकस किया था कि दोनों देशों की कंपनीज के बीच में अब ट्रेड रुपी और दिरहाम में हो सकता है, डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी खत्म होगी। और अच्छी बात एक ये है, अभी ना होता क्या था, डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी के कारण दोनों कंपनीज आपस में ट्रेड करती थी ना, तो एक्सचेंज रेट वोलेटाइल होने के कारण ट्रेड में काफी इंस्टेबिलिटी आ जाती थी। कल हमने एग्जाम्पल की सहायता से ये समझा था। बट आज दो अलग पॉइंट्स ये हैं, जैसे हमारे देश में यूपीआई है ना, वैसे ही यूएई में है आईपीपी, इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म। हमारे देश में है यूपीआई, यूनाइटेड पेमेंट इंटरफेस। दोनों का आपस में इंटीग्रेशन हो गया है। रेमिटेंस में काफी फायदा होगा इससे। इवन कार्ड्स का भी इंटीग्रेट हो गया है, इंटीग्रेशन हो गया है। जैसे रुपे स्विच है, हमारे देश में रुपे कार्ड चलता है, वहां पे है यूएई स्विच, यूएई के कार्ड्स हैं, दोनों का आपस में कनेक्शन हो गया है। अब इसका फायदा ये होगा, वहां पे काम करने वाला कोई पर्सन है, वो इंडिया में पैसा भेजना चाहता है। पहले क्या होता था, उसे लोकल बैंक में जाना पड़ता था पैसा भेजने के लिए, या फिर मनी ट्रांसफर करने वाली कंपनीज हैं उनके पास जाना पड़ता था, काफ़ी ट्रांजैक्शनल कॉस्ट पड़ती थी, कमीशन काफ़ी कट जाता था। बट अब चूंकि यूपीआई और आईपीपी का इंटरफेस हो गया है, तो यूपीआई की सहायता से भी वहां काम करने वाला पर्सन पेमेंट कर सकता है।
पैसे आ जाएंगे घर और कमीशन कटेगा बहुत कम। फायदा होगा इंडियन डायस्पोरा के लोग जो वहां पे रहते हैं, ज़्यादा पैसे अब अपने घर भेज सकेंगे, ट्रांजैक्शनल कॉस्ट बहुत कम आएगी। सिमिलर एग्रीमेंट्स इंडिया ने सिंगापुर के साथ भी साइन किए, आने वाले समय में और देशों के साथ भी साइन करेगा। तो अच्छी चीज़ है ये, डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी कम हो रही है और रूपी का जो हम इंटरनेशनलाइजेशन करना चाहते हैं वो हो रहा है। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल टेक्स्ट कंटेक्स्ट का। देखो एक ज़बरदस्त एग्जाम्पल आप यूज़ कर सकते हो जब भी आपको जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में लिखना है ना। महाराष्ट्र के सतारा का ये एग्जाम्पल है। देखो सिचुएशन काफ़ी इंप्रूव हुई है, बट अभी भी सन प्रेफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। बेटा और बेटी में बेटे की प्रेफरेंस ज़्यादा रहती है पेरेंट्स की। उनको लगता है कि बेटा जो है वंश को आगे बढ़ाएगा, बुढ़ापे में ख्याल रखेगा। तो महाराष्ट्र के सतारा डिस्ट्रिक्ट में ना वहां पे बहुत से पेरेंट्स के द्वारा ना अपनी बेटियों का नाम दिया जाता है इस प्रकार से, नाकोसी, नकुशा, नकुशा। इसका मतलब होता है अनवांटेड। मराठी में इसका मतलब होता है अनवांटेड। आप में से बहुत से लोग मराठी बैकग्राउंड से हैं, आप बताइए। तो ना खास करके सतारा में पुअर इकोनॉमिक बैकग्राउंड के जो पेरेंट्स हैं ना, उनको निराशा हाथ लगती है बेटे के बजाय बेटी हुई, तो वो अपनी बेटी का नाम रख देते हैं इस प्रकार से, नकोशी, नकुशा। तो उससे ना गर्ल्स की ना साइकोलॉजी पे जब वो धीरे धीरे बड़ी होती हैं, उनकी साइकोलॉजी पे बहुत बुरा असर पड़ता है कि हम अनवांटेड हैं। उनको कई बार तो एहसास भी नहीं होता कि उनके साथ कितना डिस्क्रिमिनेशन होता है घर में। तो लोकल प्रशासन ने एक मुहिम स्टार्ट की कि इन लड़कियों का नाम चेंज किया जाए ताकि वो अच्छा महसूस करें। कुछ लड़कियों ने अपना नाम चेंज भी किया अस्सी के आसपास, लेकिन आपको पता है हमारे देश में ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स कितनी ज़्यादा होती हैं। नाम चेंज करने का सर्टिफिकेट मिल गया, लेकिन अभी भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स में नाम वही पुराना चल रहा है। तो इसलिए उन लड़कियों ने जिन्होंने अपना नाम चेंज किया वो भी पुराने नाम से ही पहचानी जाने लगी, मतलब ऐसा कुछ खास असर नहीं हुआ। तो ये पॉइंट आप इस्तेमाल कर सकते हो केस स्टडी में या फिर ऐसे में खास करके। ऐसे ऐसे जो एग्जाम्पल्स हैं ना, एग्जामिनर की आंखें खोल देती हैं कि हाँ यार बढ़िया, मतलब फील करवा दिया स्टूडेंट ने। अब लास्ट में देखो समरी के माध्यम से रिवाइज कर लेते हैं। शुरुआत में हमने GM Crops का Introduction डिस्कस किया कि पिछले बीस सालों से डिबेट चल रही है। एकमात्र GM क्रॉप जो अभी सरकार ने जिसको अप्रूवल दिया है बीटी कॉटन, इससे किसानों को इतना फायदा नहीं हुआ, कॉस्ट बल्कि बढ़ गई सीड्स की और सीड्स कंपनीज को फायदा हुआ है। तो बाकी GM Crops को अप्रूवल मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, दो कमेटीज पार्लियामेंट की आई है, स्टैंडिंग कमेटी, एक सुप्रीम कोर्ट ने गठित की थी टेक्निकल एक्सपर्ट कमेटी।
सबने बोला है रिस्क इन्वॉल्व है, प्रॉपर ढंग से जांच होनी चाहिए ट्रांसपेरेंट मैनर में, तभी रिलीज किया जाए। और यहां पे जो मामला है वो है हर्बिसाइड टॉलरेंट जीएम मस्टर्ड की, जिसको सरकार अप्रूवल देना चाहती है। राइटर के अनुसार सरकार के आर्गुमेंट्स मिसलीडिंग हैं। सरकार ने बायोसेफ्टी का डोजियर नहीं दिया है बार बार मांगे जाने पर भी कि जीएम मस्टर्ड का आपने सर्वे करवाया, मतलब जांच की, इसकी ट्रायल्स करवाए, तो सेफ्टी संबंधित जो रिजल्ट सामने आए वो आप पब्लिक को दीजिए, लेकिन सरकार नहीं दे रही है। सरकार तो ये भी बोल रही है कि जो जीएम, जिस जीएम मस्टर्ड को हम अप्रूवल देना चाहते हैं वो एचटी नहीं है, हर्बिसाइड टॉलरेंट नहीं है, लेकिन राइटर कहते हैं सरकार झूठ बोल रही है कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट को मिसलीड कर रही है। अगर जीएम मस्टर्ड को अप्रूवल मिल गया तो बाद में और बहुत सारी अलग अलग क्रॉप्स को मिल जाएगा, जैसे जीएम राइस इत्यादि, जीएम मेज। तो इसलिए इस पर बहुत सोच समझ के फैसला होना चाहिए। ये क्वेश्चंस हैं जो आपको अटेम्प्ट करने हैं, दो क्वेश्चंस, दोनों 250 वर्ड्स में। ED का आर्टिकल हमने डिस्कस किया था। पहले हमने डिस्कस किया ED का काम क्या है, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, और कुछ कंसर्न्स डिस्कस किए थे। सबसे पहला, ED तभी जांच कर सकती है जब कोई प्रेडिकेट ऑफेंस हो, मतलब पहले कुछ ऑफेंस हुआ हो और उस ऑफेंस से पैसा कमा के व्हाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की गई है, तभी ED जांच की जा सक, कर सकती है। प्रेडिकेट ऑफेंस नहीं है तो फिर ED जांच कैसे करेगी? सामान्यतः प्रेडिकेट ऑफेंस की जांच की जाती है सीबीआई और पुलिस के द्वारा, ना कि ED के द्वारा। हमने ये भी डिस्कस किया कि सेक्शन 50 के अंतर्गत जो पावर है ED के पास, वो सिर्फ ये जांच करने की है कि क्राइम से जो पैसा इकट्ठा किया गया है उसका सोर्स क्या है, लेकिन ED कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन करने लगती है उस सेक्शन का मिसयूज करके। ED और पुलिस में डिफरेंस है, पुलिस पहले एफआईआर दर्ज करती है, उसके बाद जांच स्टार्ट करती है, लेकिन ED सीधा इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर सकती है। पुलिस एफआईआर की कॉपी आरोपी के साथ शेयर करती है, ED ईसीआईआर की कॉपी नहीं शेयर करती है। पुलिस के सामने जो स्टेटमेंट दी जाती है कोर्ट में इनएडमिसिबल है, लेकिन ED के सामने जो स्टेटमेंट दी जाती है वो कोर्ट के सामने एडमिसिबल है। तो ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं। तो आज की इस डिस्कशन में बस इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.